Uttar Pradesh के चुनाव घोषणा होने के साथ ही Samajwadi Party ने bharatiya janata party पर आरोप लगाया था कि bharatiya janata party हिंदू मुस्लिम करके चुनाव जीतना चाहती है और वो हमेशा से bharatiya janata party को ये कहती रही है कि वो हिंदू मुस्लिम करके हिंदुओं को एकजुट कर देती है और चुनाव जीतने का सपना देख रही है। वहीं आपको बताएं, Samajwadi Party के सांसद एस टी हसन का बयान सामने आया है। किसी ने वीडियो बनाया है कि वो कहीं बैठकर चौपाल पे अपने जो धर्म के लोग हैं उनसे बात कर रहे हैं और बाकायदा उस वीडियो में एस टी हसन जो हैं वो डरा रहे हैं लोगों को और वो ये धर्म के आधार पर लोगों से बात करते हुए ये कह रहे हैं कि अगर Yogi सरकार दोबारा आ गई तो इस बार तो ये कई कानून बदल देंगे और हमारा जीना हराम हो जाएगा, ये BJP सरकार को आने नहीं देना है। ऐसा वीडियो वायरल हो रहा है। सवाल ये है कि जब आ, हमारे जो कानून है उसमें हिंदू मुस्लिम की बात करना किसी भी चुनावी दौर में वो कानून का उल्लंघन माना जाता है, ऐसे में Samajwadi Party का जो सांसद एस टी हसन है वो किस आधार पर इस तरह की बातें कर रहे हैं? वीडियो उनमें से ही किसी लोगों ने बनाया है जो वायरल हो रहा है। एस टी हसन कहते हैं कि सीए के विरोध के टाइम पे, सीए के टाइम पे हमने देखा कि ये किस तरह से हमारे समाज को टारगेट कर रहे हैं। वो कहते हैं कि अब BJP जो है ये समान नागरिक संहिता लाने वाली है और कॉमन सिविल कोड यदि लागू हो गया तो हमारा यहां जीना हराम हो जाएगा। जो हमारा वो कहते हैं मुस्लिम पर्सनल लॉ है उसकी सारे जो अधिकार है वो खत्म हो जाएंगे। दूसरी तरफ वो डराते हैं और वो कह रहे हैं कि आर्टिकल 30 और 31 में तो ऐसा है कि हमारा जो एएमयू है, हमदर्द है और जामिया है, इन सब के हमारे जो अल्पसंख्यक होने का अधिकार है वो सब खत्म हो जाएंगे और इन सब में तो आरक्षण लागू हो जाएगा। मतलब आप समझिए कि मुस्लिम अलीगढ़ यूनिवर्सिटी जो है, ये जो यहां पे जामिया है, हमदर्द है, इनके अंदर आज भी देश की आजादी को 70 साल से अधिक हो गया, दलितों का आरक्षण नहीं है, जबकि सरकार के पैसे से, आपके और मेरे टैक्स के पैसे से ये संस्थान चलते हैं। तो अपना अलग कानून है क्योंकि माइनॉरिटी एक्ट में इन्होंने विशेष सुविधा ले रखी है। अब एस टी हसन अपने लोगों को समझा रहे हैं कि भाई मुस्लिमों एक हो जाओ। वो साफ साफ कह रहे हैं कि हम एक हो जाएं और एक होकर के bharatiya janata party को हराएं। अब सवाल ये उठता है कि जिस bharatiya janata party पर ये हिंदू मुस्लिम करने की बात कर रहे हैं, उसके एक भी नेता ने अभी तक जो भी बयान आए, चाहे वो किसी भी BJP के बड़े लीडर की बात हो, चाहे yogi adityanath की बात हो, उन्होंने कभी भी अपने बयान में, किसी वक्तव्य में, किसी ट्वीट में यह नहीं कहा कि हिंदुओं एक हो जाओ, अगर हिंदू एक नहीं हुआ तो इस देश के मुसलमान आपको खा जाएंगे, ऐसा शब्द नहीं बोला।
ये दूसरी तरफ जो Samajwadi Party के लीडर हैं, ये मंच से कुछ नहीं बोलते हो, लेकिन जब इनकी गुपचुप मीटिंग होती है अलग बैठ करके, तो ये इस तरह की बातें क्यों करते हैं? ये डराने का काम क्यों कर रहे हैं? ये अपने समाज को डरा करके और एकजुट होने की बात हर बार क्यों करते हैं? इसका मतलब यह हुआ कि Samajwadi Party का एक सूत्री कार्यक्रम है कि वो अपने MY factor को इंप्लीमेंट करना चाहता है और MY factor में कम से कम ये मुस्लिम वोटों को ध्रुवीकरण कराकर अपने लिए लेना चाहता है। अब आपको बताऊं, चुनाव आया, चुनाव में अभी Owaisi की एंट्री नहीं हुई है, लेकिन जैसे ही Owaisi ने दो चार जगह सभा करी थी, गाजियाबाद के डासना में सभा करी थी और बुलंदशहर में सभा करी थी, एक दो शहरों में जैसे ही सभा हुई उसी समय समाजवादी के ये जो मुस्लिम नेता हैं ये एक्टिव हो गए और इन्होंने ये मीटिंग करनी शुरू कर दी। इन्होंने कहा हमें को बटना नहीं है भाई, देखो Owaisi तो BJP को जिताएगा। क्यों जिताएगा? क्योंकि दो जगह अगर मुस्लिम Vote बट गई तो इसका फायदा BJP को मिलेगा। तो अपने लोगों में ये समझा रहे हैं, मीटिंग कर करके ये हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं और आरोप लगाते हैं bharatiya janata party पर। इस पर लेकर कड़ी आपत्ति bharatiya janata party ने जताई है। बाकायदा BJP के जो प्रवक्ता हैं संबित पात्रा, उन्होंने ट्वीट किया है और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी आरोप लगाया कि Samajwadi Party के लोग किस तरह से मीटिंग कर रहे हैं अपने समाज की और चुनावी माहौल में हिंदू मुस्लिम करके Vote लेने की कोशिश कर रहे हैं। जो Samajwadi Party की पहली सूची आई है प्रत्याशियों की, उसमें भी जिस तरह से 60% से ऊपर उन्होंने केवल और केवल मुस्लिमों को टिकट दिए हैं, इससे भी कहीं ना कहीं वो मैसेज देने की कोशिश की है। लेकिन जैसे ही पहली सूची जारी हुई उसके बाद उस लिस्ट में जो गैंगस्टर हैं, माफिया हैं, जो इस तरह के गंभीर अपराध करने वाले लोगों के नाम का जब खुलासा हुआ तो समाजवादी की फजीहत हुई और उसके बाद उसने अपनी दूसरी सूची जारी नहीं करी। एक एक दो दो सीट दे रहे हैं, अंदर खाने से वो टिकटों का बंटवारा कर रहे हैं, लेकिन अब उनकी हिम्मत नहीं है कि वो खुलकर दूसरी सीट टिकट लाएं। Akhilesh yadav बड़ी चालाकी से ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम मुसलमानों को नहीं दे रहे हैं, हम तो हिंदुओं को भी टिकट दे रहे हैं, जबकि उनकी मंशा वही है जो उनके पिताजी की थी। अ, मुलायम सिंह यादव का एक वीडियो वायरल हो रहा है, वो कह रहे हैं कि हमारी सरकार आ जाएगी तो 60% हम मुसलमानों को पुलिस में भर्ती कर देंगे। अब ये बताइए, एक प्रदेश का सीएम अगर इस तरह की भाषा बोलेगा, क्या मुसलमानों का पुलिस में या सरकारी नौकरियों में आरक्षण लागू है? निश्चित रूप से नहीं है। एससी का आरक्षण है, एसटी का आरक्षण है, ओबीसी को आरक्षण की सुविधा दी गई है, एससी एसटी ओबीसी के आरक्षण तो हैं सरकारी नौकरियों में, लेकिन Samajwadi Party अलग ही ट्रेंड चला रही है।
वो कहती है साहब हम मुसलमानों को आरक्षण देंगे, और वो भी 60%। अब आप समझिए, ये जो अगर सत्ता में Samajwadi Party आ गई बाई चांस, वो तो आनी नहीं है UP में, लेकिन अगर आ गई तो सोचिए कि ये किसका हक मारेंगे। अगर ये 60% मुसलमानों को आरक्षण देने की बात पुलिस में कर रहे हैं, उनकी सीट सुनिश्चित करेंगे, तो ये 60% आरक्षण किसका काटेंगे? एससी एसटी ओबीसी का। एससी एसटी ओबीसी का टिकट काटने वाले लोग ये स्वामी प्रसाद मौर्य के ज्वाइन करने पर ये कह रहे थे BJP का विकेट गिर गया है। BJP का विकेट नहीं गिरा, BJP का तो ये विकेट था ही नहीं, ये तो बसपा का विकेट था। प्रवास करने आया था BJP में, BJP ने इनको सम्मान दिया, चार-चार मंत्रालय दिए, और उस चार मंत्रालय में भी स्वामी प्रसाद मौर्य को श्रम मंत्रालय दिया, उसमें नौकरी चाहते कितनों के लगवाते। आज स्वामी प्रसाद मौर्य कहते हैं Yogi सरकार में बेरोजगारी थी, नौकरियाँ नहीं लगी। अरे भैया, नौकरी देने का काम तो तुम्हारे ही पास था, अपने समाज के लोगों का भला करते नहीं कर पाए, और इसलिए Akhilesh yadav अब क्या कर रहे हैं, वापस से बदल रहे हैं और अपने पुराने ट्रेंड पे चल पड़े हैं। उनको लग गया है कि एससी एसटी ओबीसी तो उनका वोटर नहीं है, उनको शायद ये आभास था स्वामी प्रसाद मौर्य के ज्वाइन करने के बाद जरूर वो सोच रहे होंगे, बड़े खुश हो रहे थे उस दिन कि भाई बिल्कुल पासा पलट जाएगा। वो भूल गए कि स्वामी प्रसाद मौर्य की जो भी वक़्त है Uttar Pradesh में, वो केवल या तो बसपा में थी बहन जी की वजह से, कोर वोटर है बहन जी का जिन्होंने Vote दे दिया था, उसके बाद भी हार गए, तो बहन जी की वजह से जीत गए। लोगों को उनको लगा कि मेरी Vote है, अरे भाई वो mayawati जी का वोटर है जिन्होंने आपको Vote दी थी। उसके बाद BJP में आ गए, उनको लग रहा है कि वो Vote मुझे मिला है, वो दिया था BJP को Vote, वो तो मोदी के नाम पे Election था 2017 का। अब औकात पता लगेगी स्वामी प्रसाद मौर्य जी को कि तुमने बसपा को धोखा दिया, फिर बजपा को धोखा दिया, और आज जिस सपा पे भरोसा करके तुमने सपा ज्वाइन करी है वहाँ से कैसे सपा हो जाओगे? क्योंकि वहाँ तो दो ही लोग चलते हैं, एम वाई, या तो मुस्लिम व तो यादव। अब वो खुलकर नहीं बोलते क्योंकि पिछले चुनावों में जिस तरह से Samajwadi Party की हार हुई, उसके बाद समाजवादी ने इतनी बात तो सीख ली है कि अंदर खाने कुछ भी करो, ऊपर से ये शब्द ना बोलो, अंदर अंदर वही है कि वहाँ केवल और केवल एम वाई यही चलेगा। अब ये जो मुस्लिम नेता हैं समाजवादी के, वो एक्टिव हो रहे हैं, कहीं कह रहे हैं कि तुम्हारी बेइज्जती हो गई है, एकजुट हो जाओ, और ये तो जो है Yogi बाबा तो जेल में डाल देगा, ये तो कानून ऐसे बना देगा, ऐसा लोगों को डरा रहे हैं। जबकि आपको बताऊँ, मुस्लिम वर्ग में आज जागरूकता है। Uttar Pradesh का मुसलमान ये देख रहा है कि पिछले 5 साल में जेल के अंदर अगर कोई गए हैं तो वो बदमाश गए हैं, और उसमें केवल मुसलमान नहीं गए, उसमें विकास दुबे भी था जिसकी गाड़ी पलटी, उसमें बहुत सारे ऐसे लोग थे जो बदमाश थे और जो हिंदू थे वो जेल में है। तो खाली मुसलमान जेल में गए हैं, Yogi जी ने ऐसा नहीं किया कि भाई मुस्लिम है तो जेल में डाल दो, हिंदू है तो बदमाशी करने दो, नहीं, जो भी हो, कानून अपना काम करेगा, उसमें कोई इंटरफेयर कोई नेता नहीं करेगा। Yogi जी ने भी नहीं किया। तो मुसलमानों को, पढ़े लिखे लोगों को यह बात समझ में आ गई कि Yogi जी का शासन सबको एक समान देखता है, हिंदू मुस्लिम करके नहीं देखता। महीने में दो बार राशन दिया तो उन्होंने अधिकारियों को यह नहीं कहा कि जो मुसलमान है वो मुझे Vote नहीं देता, इनको राशन मत देना। बिजली देनी है तो Yogi जी ने यह आदेश नहीं करे बिजली मंत्री को कि जो मुस्लिम मोहल्ले हैं, मुसलमानों के गांव हैं, मुस्लिम बहुल एरिए हैं, उनकी बिजली काट देना, बाकी जगह देना, ऐसा आदेश नहीं करा। सबको समान रूप से मकान दिए हैं, शौचालय के लिए दिया है और पैसे मिले हैं, सम्मान निधि किसानों के खाते में गई है तो मुसलमानों को भी दी है और ये सब वर्ग को दी है। सबने बदनाम करने की कोशिश की, Uttar Pradesh में साजिश करने की कोशिश की और अभी कुछ गद्दार ऐसे Uttar Pradesh में घूम रहे हैं जिनको भाजपा से टिकट नहीं मिला, वो भी बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। Yogi जी तो ठाकुरों की सरकार है, वो तो ठाकुर हैं। अरे भैया, जो गेरवा धारण करे हुए जिसने 18 साल की उम्र में संन्यास ले लिया, संन्यास का मतलब क्या होता है? एक सन्यासी का मतलब क्या होता है? ये तो जाति जो है ये राजनीतिक लोगों ने उनकी उभारी है, वरना हम तो नहीं जानते। अगर ये नेता कोई नहीं बखान करता, आज से दो साल पहले कोई Yogi जी की जात जानता था? संत की कोई जात होती नहीं है, ना कोई पूछता है। तो लेकिन ये राजनीति इतनी गंदी है कि उनको ये कहकर बदनाम करने की कोशिश की कि ये तो ठाकुरों की सरकार चला रहे हैं। तो क्या Yogi जी के शासन में केवल ठाकुरों को सरकारी मकान मिले, ठाकुरों को राशन मिले, ठाकुरों के ही घर में बिजली आई, बाकी को नहीं आई? ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन अब Samajwadi Party अपने उस स्तर पे उतर गई, उसको लग गया कि जीतना नहीं है, तो अब फ्री बिजली देने के लिए वो लोगों से फार्म भरवा रहे हैं। Akhilesh yadav जी कुछ भी कर लें, अब तो उनके घर में ही फूट हो गई और घर परिवार के लोग उनके साथ नहीं है, वो BJP के साथ आ गए हैं। और मुलायम सिंह यादव जी की वीडियो वायरल हो रही है जिसमें वो मोदी जी और उनके काम की तारीफ कर रहे हैं। निश्चित रूप से अब भाजपा को ही विजय मिलनी है, लेकिन ऐसे नेताओं के खिलाफ कार्रवाई चुनाव आयोग को करनी चाहिए जो समाजवादी नेता धर्म के आधार पर लोगों को डराकर सपा के लिए Vote मांग रहे हैं। वंदे मातरम।